कि कोई है जो डिरिक्ट इंट्री से है वा रहा वा बेस्ट है बेस्ट है एकर भाई कि मेरे को लिंक बेज़े तुने कि केरो प्राइब अगरे को सब्सक्राइब अगरे को अगरे को अगरे बेस्ट है अगरे को Cambridge एक प्यारी सी स्माइल थोड़े पर कष्ट हो रहा है थोड़े दिन के बाद जानवरों के जैसे हसने लगोगे जानवर के से हसते यह भी पता चलेगा तुम्हें बट इन विच वेज़ लेक में इंट्रीज यू आनन्द भंग्रिया आपके लिए यह बहुत ज्यादा फाइदे बंद होगा खाफी अच्छी तरीके से चीजों को प्लाइन किया गया है तो आज मैं आपसे जो बात करूंगा इल बी टॉकिंग अबाउट अड़ांस कांट्स क्या है और आशा करता हूं कि आप भी उसी उमेद और उसी क्या बलते है एटीट्यूड से आया है कि भाई पढने का है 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 के नहीं ठीक है तो शुरू करें और देर वुड़ भी फ्यू रूल्स विच आल तेल यू अबोट दे क्लास वन्साइम डन विट बेसिक पार्ट सब्सक्राइब कर लिए है क्या मजग चलता है किया है तो वेलकम टो एडवांस रिकांट्स ग्रूप टू नहीं है यह हमारे पूर्ट्टे ने ग्रूप टू लिग दिया इडिस ग्रूप पन ओके ग्रूप पन तो पहले आपको एक बात बता दू कि जिन बच्चों ने ओल्ड से बच्चा है जिसने ओल्ड से बस्में भी पढ़ा है एन्यवन यह नो इस लाइड इस लाइड इस ग्रूप बन यह यह यूप टू जो कोई भी चीज रेड में या परपल कलर में वह डिलीट हो चुकी है और जो चीज आपकी ब्लैक कलर में सिर्फ वह रिटेंड ह है मतलब ओल्ड से लेबस में दो गुरूप वह करते थे गुरूप और गुरूप टू तो गुरूप पन का जो शिलेबस लिया गया है वो यह वाला लिया गया है कंपनी फाइनल अकाउंट ब्रांच अकांटिंग और कैश लो स्टेट्मेंट डियो एल अग्री और गूप अधिट्रू मेसे जो लिया गया है वह है बाइबैक पार्शली इंटरनल रिकंस्रिक्शन अकांटिंग फॉर अमाल कमिशन एन वोल्डिंग कंपनी अकांट्स इस तरीके से आपको बता दू कि अकांटिंग सेंडर्स भी है और यह सारे अकांटिंग सेंडर्स है तो आज हम में पहले काम क्या करना चाहिए कि can we write down the syllabus first or no need for writing down the syllabus syllabus लिखना है कि नहीं ठीक है so can you people please spare मैं आपको यह syllabus इस बार लिखना क्यों जरूरी यह भी बता देता हूं बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और शुरुआत का एक पनना syllabus के बाद में blank रखना so that you will be able to write down कि इस बार paper pattern कैसे होगा आपका यह discussion आज day one को हो जाए तो बढ़ी है आपका 30 percentage marks mcq में आएगा paper pattern किस तरीके से होंगे यह हमें idea लगना जरूरी है और उसके लिए हमने क्या क्या किया यह भी आपको बताएंगे तो इसलिए paper pattern कैसे आएगा यह idea अंदाजा लगाना on the basis of the guideline given by the institute that is the reason let's hope that we write down the syllabus is that okay so raja bita ji first लिख लिजिए advanced accounts का syllabus में company final account company final account good morning good morning online के रजगुलों की जय हो तो पहला वाला कॉंसा बेटा जी company final account दूसरा वाला लिखिये branch account branch account तीसरा वाला लिखिये cash flow statement cash flow statement next click here buyback of equity shares next click here buyback of equity shares buyback of equity shares then write down internal reconstruction then write down internal reconstruction then write down accounting for imaging accounting for amalgamation accounting for amalgamation accounting for amalgamation accounting for amalgamation and then last one you write down holding company accounts holding company accounts holding company accounts now do you want to know what is the weightage of the marks in the old syllabus so let's understand what was the weightage of this topic company final account was asked anywhere between 10 to 20 marks sometimes 15 marks okay a single question branch accounting was also asked from 10 to 15 marks or 20 marks also you can say cash flow statement was asked for 10 marks okay then rajabeta ji buyback was asked for 10 marks internal reconstruction I can say 10 to 15 marks accounting for amal commission 10 to 20 marks or holding company accounts 10 to 20 marks so technically speaking agar am dhyan se dekhenge so agar am bare minimum bhi le to 10 plus 10 20 30 40 50 60 70 70 mark agar chahe institute to in topics पर दे सकते हैं 70 marks मेरे इसाब से 70 ना भी दे तो अगर 120 मार्क का पीपर है 120 marks का पीपर है उसमें से 70 marks आस पास चैप्टर क्योंगे और 50 marks एस क्योंगे है 120 marks का पीपर क्यों आएगा क्योंकि मुझे ऐसा लगता है एक question option option में आएगा so 100 marks के paper में एक question option में आएगा 20 marks का so out of six write any five okay question number one would be mandatory right which will encompass I guess mcqs question number one जो mandatory रहेगा मुझे लगता है उसमें case study based mcqs होने चाहिए और उसके basis पर अगर हम और अंदाजा लगाए तो 30 marks का paper कर अगर हमारा यह आता है तो वह majority मुझे लगता है एस पर dependent रहेगा और कुछ एका topic चोटे मुझे कुछ case studies इन टॉपिक्स पर भी हो जो कि आज तक पूछा गया है 15-20 marks by and large अभी तक पूछा गया है 15-20 mark का अगर question उस पर आए तो 80 mark का weightage chapters पर आ सकता है और 40 marks का weightage आपका AS पर आ सकता है जाहिर सी बात है जो कोई combination या permutation combination बनेगा 30 marks का ज्यादा weightage AS के तरफ होगा जिसमें mcqs होंगे is that okay तो AS के इस बार preparation जो हमें करनी पड़ेगी लाइन दर लाइन चाट लेनी पड़ेगी हमें और उसके basis पर हमें सब कुछ समझना पड़ेगा कि कौन से चार option में से सही है यह समझने के लिए बहुत important AS role play करेगा आशा करता हूं कि आपको यह बात समझ में आगी अभी एस एस में क्या क्या है लिख लिजिए नेक्स सेडिंग पर लिख लिजिए AS में accounting standards में क्या क्या है एक बार लिख लिजिए आजाना सचीन भाई कभी भी प्रेस्टीज कभी क्विड प्रेस्ट्ट आजाना में मिल जाऊंगा आपको आपको आगे write down the next item introduction to AS introduction to AS introduction to AS next framework for preparation and presentation of financial statement framework for preparation of financial framework for preparation and presentation of financial statement framework for preparation and presentation of financial statement write down next applicability of A.S. Applicability of A.S. Applicability of A.S. Applicability of A.S. Next, Raja बिटाजी लिख दीजिए, अभी A.S. बिटाजी इतना depth में लिखने का नाम जगह है, can I write down the heading of A.S. और उसके अंदर mark करके देदू, कौन से-कौन से important है, okay. So, here we go. A.S. के number लिखकर देता हूँ, सिर्फ चलेगा? So, लिखते जाए, A.S. 1, in fact, सारे include होगे, A.S. 2, A.S. 3, A.S. 4, A.S. 5, A.S. 6 is deleted, A.S. A.S. 7, A.S. 9, A.S. 10, A.S. 11, A.S. 12, A.S. 13, A.S. 14, A.S. 15, A.S. 16, Borrowing cost A.S. 17, in segment reporting A.S. 18, related parties A.S. 19, leases A.S. 20, EPS A.S. 21, consolidation A.S. 22, accounting for taxes A.S. 23 A.S. 24 A.S. 25 A.S. 26 A.S. 27 A.S. 28 A.S. 29 A.S. Logi. हो गया, लंबा से लबस छोड़ा, पूरा, अब इन में से कॉन सी चीज़े नहीं हैं और कॉन सी पूरा नहीं हैं, मैं आपको समझा देता हूं, A.S. 1, disclosure of accounting policy, time pass है, is that okay, A.S. 2 is valuation of inventory, आपका ये topic, foundation में भी हुआ है, inventory, दुबारा होगा, AS3 जो है, ये repeated है, अगर आपने एक topic का नाम लिखा होगा, cash flow statement, so cash flow statement और AS3 is one and the same, then my dear friend, आपने और एक चीज़ लिखी होगी, amalgamation, लिखा है ना, so AS Putin और amalgamation is one and the same, then Raja बिटाजी, you must have written consolidation, AS21 और consolidation would be one and the same, in fact AS23 and AS27 will also be dealt in what, consolidation, so आपके main topic में कितने री चीज़े cover होगी, AS3, 14, 21, 23 and 27, so मतलब कितने AS delete होगे, 1, 2, 3, 4, 5, ये chapters में हो जाएंगा, हमारे पड़कर, is that okay, अब आगे बढ़ते हैं बेटाजी, syllabus को थोड़ा सो और easy बनाते हैं, दो चीज़े नहीं, दो नहीं, पांच AS नहीं introduced हुए, उन में से, मतलब यह जो first time आप ही बढ़ेंगे, AS15, ये AS23, AS27, AS28 and AS25, जहां जहां पर मैंने यल्लो किया है, ये AS आपके लिए इंट्रदूस किये गए, ये पहले नहीं थे, कौनसे कौनसे, AS15, AS15, accounting for employee benefits, then राजय पिटाजी, AS23, ये actually consolidation में discuss होगा, बट ये नहीं introduced है, पहले नहीं था, old syllabus में नहीं है, AS27 नहीं है, AS25 नहीं है, और AS28 impairment of assets भी नहीं है, ये हम कहां पर deal करेंगे, consolidation topic में deal करेंगे, 23, 27, 21, और साथी साथ आपको ध्यान में रखना, 15 एक additional हो गया, so additional में बता दू, AS15 आपको करना है, AS28 करना है, AS25, और बाकी का तो consolidation में हो जाएगा, consolidation में जो दो add हुए, वो consolidation में हो जाएगे कौन सा, AS23 और AS27, is that okay, ये जो तीनों AS है, 15, 28 और 25, questions आने की संभावना है बहुत जादा है, क्योंकि तीनों ही महत्व पूर्ण और difficult AS में से एक आते है, so AS15 के आगे आप लिख लिजे, important, AS15 के आगे लिख लिजे, important, फिर 28 के आगे लिख लिजे, important, 25 के आगे लिख लिजे, important, और कुछ AS आपको और देता हूँ, जो आपको ध्यान में रहने चाहिए, कि important है, कि अगर इतने AS करोगे तो 100% marks मिलना तय है, कुछ नों कुछ तो आएगा, इसका पहला आप लिख लिजे, AS19 में important है, 18 important है, 20 important है, 22 इंपोर्टेंट है, 26 important है, 29 important है, और यहाँ तक लिखा, 10, 11, and 9, यह एस important है, चाहो तो यह को रिलिख लो, boring cost important है, लो जी, आपके syllabus को मैंने इस तरीके से डाल दिया, कि जिसके अंदर मैंने आपको बता है, कि भाइस, आप कौन सी कौन सी चीजे important है, तो राजय बिटाजी, एस 9 से शुरुवात करते हैं, एस 9, 10, 11, then 15, 16, 18, 19, 20, 22, 25, 26, 28, and 29, is that okay, आपको अगर पास होना है, तो इन चीजों पर ज्यादा फूकस करना शुरुवात से ही, और वी अल ड़न, सो बिटा जी, कैसा लगा आपको, कुछ समझा नहीं सरे एस का तो, बट syllabus कैसे लगा, मैं आपको एक बात बता दूँ, बहुत बहतरीन syllabus पढ़ रहा है, सारी unwanted चीजों को निकाल दिया गया है, जो core चीज लगती है, रियल लाइफ में, बस उनी को रिटेन किया गया है, so you are gonna learn a lot of core things, but there is a major major problem, which you should understand, and for which we might have to devote little more time for you people, हमें थोड़ा सा और टाम देना पड़ेगा, right, but syllabus आपका पांच महीने में ही cover हो जाएगा, 100% बोद ग्रूप syllabus पांच महीने में ही cover हो जाएगा, but अगर किसी दिन मैं आप से कहूँ कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा बैठेंगे, या थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम करेंगे, तो आपने चिड़ चिड़ नहीं करना, करना, मैं आपको reason के साथ बताता हूँ कि क्यूं, और ये day one को बता रहा हूँ, मतलब मैनत ज्यादा करनी, syllabus हमारा उसी समय complete होगा, क्यूं मैनत ज्यादा करनी पड़ेगी, देखो जो बच्चा foundation से आया है भी, ऐसे कितने बच्चे, अब तुम foundation से आयो, तो तुमको मुझे ये समझाना जरूरी है, कि जब मैं पहले बच्चों को पड़ाया करता था, तब मैं topics जो थे, profit prior to incorporation, insurance claim, investment account, redemption of debenture, departmental account, redemption of preferential, bonus share, higher purchase, preparation from single entry, ये सब topic पड़ाया करते थे, अब ये topic का स्थर lower है, नीचे का स्थर है, easy star है, अब आप क्या होगा कि आप यहाँ पर हो, easy level पर foundation से आयो, या become से आयो, तो आप एक easy level पर हो, पहले के बच्चे क्याँ थोड़ा सा उपर की level पर शुरू करते थे, अब क्या होगा जो easy का स्थर था, foundation का, और यहाँ से शुरू होता था, यह topic easy से शुरू होते थे, बट अब यह scale उपर बढ़ गए, क्योंकि आपका topic जो शुरू होगा, वो directly या तो AS से शुरू होंगे, या directly start होंगे, किसी एक topic से, जो कि सिर्फ साथ है, पहले आप देखो ना दरह, कितने सारे topics थे, आप कि आपके बाइसाब, क्योंकि foundation के syllabus, कुछ topic इधर से introduce कर दिए, देखो, अगर आप यह देखो, redemption of departure, foundation में जला गया, redemption of preferential, foundation में जला गया, bonus foundation में जला गया, preparation of incomplete record, foundation में जला गया, resolution of firm, foundation में जला गया, I agree, intermediate का syllabus, इंटरमीजेट का syllabus डिलेट हो गया, जो easy था, तो हुआ गया, कि अभी हमको topic जो शुरुआत करने, डारेक्ली advanced topic से करना पड़ेगा, but foundation तो मोल्ड पढ़ गया हो ना भाई, foundation तो मोल्ड, और डारेक्ली यहां पर new, थोड़ा से advanced scale पर रहेगा, तो इसके वज़े से हमें थोड़ा time देना पड़ेगा, यह मेरा नीजी experience रहा है, बहुत सारे foundation के students को पढ़ाने के वज़े से, कि वो कौन से scale से कौन से scale पर जाद पाते हैं, तो मैं आपसे सिर्फ इतना निवेदन करूँगा, कि राजया बेटा जी, अगर कभी कबार, मैं आपको कहूं कि थोड़ा सा extra पढ़ना है, तो चिड़ चिड़ मत करना, क्योंकि मुझे पता है कि आपको थोड़ा सा extra time लगेगा, बट which would be okay, और in fact आपके वाइदे में हो गाई यह, तो आपको यह जो कोई भी transition है, आपको पहले मिलेगा एक concept book, यह concept book कुछ इस तरीके से होगी, और मैं आपको बता दू कि यह पूरी तरीके से हमने books को revamp कर दिया है, यह concept book आपको मिलेगी एक पहली चीज, concept book में अगर आप देखेंगे तो आपको practical case studies भी देखने को मिलेगी, जैसे buyback topic जब हम पढ़ेंगे, तो TCS की भी case study पढ़ेंगे, तो TCS ने अभी buyback किया था, क्यों buyback किया, so we'll be understanding it with the practical case study, फिर राजय बिटा जी, concept book की एक सबसे खास बात, विशेश बात, यह बहुत अच्छी चीज है, जो आपको ध्यान में रखना है, पढ़ते हो, ताकि आपको सारी चीज़े clear हो जाए, बिटा जी, यह जो new syllabus की book मैंने इस तरीके से design करी है, कि इस book के अंदर, concept book के साथ ही मैंने आपके कुछ questions लिये, और यह सारे के सारे questions, unique है, basic भी है, basic से लेकर advance तक भी है, तो अब सीदी simple सी बात है, तो मैं exam के एक दिन पहले खड़े हो, क्या पढ़ना है पता ही नहीं है, तो मैंने क्या किया, buyback के जितने भी अलग type के questions है, अलग type के adjustments है, for that matter, किसी भी topic में, किसी भी ace में, जितने भी अलग type के questions है, या जितने भी concept oriented questions है, वो सभी एक जगे पे लाके separate करकर दे दिया, और तो और खास बात है, उसके लिए solve करने के लिए खाली जगे भी रखी है, rough में, मतब exam के पहले, एक ही book यूज़ करने का है, वो concept book, उसके अंदर ये जो questions लिखे हुए, side में scribble करकर लिख कर देख लो, कि आपको इसका answer आ रहा की नहीं आ रहा है, मतलब exam के पहले आपको पढ़ना होगा, concept book, concept book के साथ में, ये जो जगह दी हुई होगी, उस जगह पर आपको उसको solve करके जाना है, scribble करके जाना है, लिख कर जाना है, और देखना है कि आ रहा है की नहीं आ रहा है, ये question class में, आपको notebook में solve करना है, बड exam या revision के पहले यहां पर scribble करके देखना है, do you realize what I am saying, so मतलब कौन से questions करने के, ये मैं idea आपको दे दूँगा, इसके अलावा और कुछ books है, जिसके अंदर से भी आपको question solve करने पढ़ेंगे, अगर आप ये ध्यान से देखेंगे, तो इसी concept book में ये देखेंगे, mock test paper के भी questions है, जैसे मने बता है, ऐसे basic नहीं है, mock test paper के questions है, फिर आगे बढ़ते हैं बिटाजी, एक revision book बनाई है, मतलब एक बार concept book हो जाने के बाद में, आपको और कुछ questions करने है, तो हमने फिर क्या बनाए, एक revision book बनाई है, उस revision book में, concept books के basis पर और कुछ थोड़े से advanced और exam oriented exams problem भी additional add होंगे, ये questions अगर आप देखेंगे तो 5-6 होंगे, तो मतलब buyback अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो 6-7 question में आपका पूरा buyback, 6-7 नहीं, 6-11 question में आपका पूरा buyback, आप exam point of view से पूरा तरीके से prepared हो जाएंगे, is that okay, तो ये होगा एक और question bank, और फिर और एक addition, अच्छा, question bank के एक खास बात है हमारे याँपर, हर एक question के नीचे एक box दिया जाएगा, जिस box के अंदर आपको लिखना होगा कि कौन से चीज इंपॉर्टन्ट है, मतलब उस question में कौन सा adjustment important है, कौन से figures में कुछ अडचन है, ये सारी चीज़े लिख लेने से, अब आपको पता चल जाएगा कि इस question में हमें revise क्या करना है, और एक ध्यान से देखना कि आपको एक index दी जाती है, हर एक के लिए concept book के index होगी, revision book के एक index होगी, इधर राजा पिटा जी, इस index में क्या होता है, एक्चुली, R1, R2 और R3 stands for revision 1, 2 and 3, इधर राजा पिटा जी, remark column में आपको लिखना पड़ता है कि इस question में क्या खास बात थी, राइट, तो पहले खास बात क्या थी, जब हम class में solve कर रहे होंगे, वो question, और remark column में आप इधर लिख सकते हो, revise before exam, इधर लिख सकते हो, basic question, इधर लिख सकते हो, adjustment on, bonus plus buyback, are you getting my point? So, यहाँ पर जो highlighted रहेगा, वही चीज़ आपको question में जाके देखनी है, जरा ध्यान से सुनना पांड़े जी, यह यहाँ पर पूरा gain current education system is based on your memory, how much you can remember, you can reproduce it in the exam, and how much you can remember, will be directly proportional or dependent on what you are studying before the exam, Can I ask you a simple question, मैं psychology पढ़ा हुआ हूँ, बहुत शौक है मुझे, क्योंकि मैं जब तुम्हारे जितना था, मुझे पढ़ना पसंद नहीं था, तुम्हें से किसको पसंदे पढ़ना? पेक रहा है, दबादा, सुबह सुबह कौन पेकता है, साला भवान भी पाप करता है, और फेक भी कौन रहा है, देख तो लेता मेरे पास एक बार, डर भी गया तिरको मेरा, ये गड़ा, सो मैं आपको बताता हूं, होता कि मैं बच्पन में मुझे बिलकुल पढ़ना पसंद था, बेकार, मेरे बापू को बढ़ा पसंद था, बढ़ा पसंद था, मतलब कैसे बता है किया, मेरे बापू का एक बहुत फेमस डायलोग, वो बलते थे कि देखो बेटा, हम तो नहीं पढ़े, तुम तो पढ़ लो, मैं बापू ये चीटिंग नहीं, पढ़ ले थे तुम मेरे को क्यों भसा रहे, तुम दुबार पढ़ो बापू को नहीं पढ़ने का है, मेरे को भी खेलने का है, तुम ने शादी जल दी करें, तुम ने सब कुछ मजे की है, अब आइसा नहीं चलता है ये अर बापू, इस नाट करेक्ट, तो लेट मी तेल यू, मुझे पढ़ना पसंद नहीं था, एंड वी आड अड एड अफ पाप लगता था कि मैं पढ़ रहा हूं, और वहां से धीरे से नीचे भाग कर, मैं बैठ जाता था नीचे, लाफ्टर चलेंज या वो कोई आया करता था, कोई शोज आया करते था, कॉमेडी हमारे घर में बापू ने केबल भी नहीं लिया था, हमें दूर दरशन दिखाते करते हो, और फिर वहां पर टीवी देखने का, कुछ दिन तक तो प्लाइन चला है अच्छा, फिर पकड़ लिया मुझे, बट देन ही फेल लिटल बैड दाट देए, और देन ही स्पोक तो में ऐसा क्या करते हो, ऐसा क्या करते हो, अपने घर में भी केबल लगा लेंगे, व करते हो, और लुट नहीं है, पागल, मतलब सपोर्ट देने के लिए, तो मुझे ना पढ़ना पसंद था और आपको यह बात समझ में आएगी, कि भाई साब हम जो बोलते हो करते नहीं है, तुम बाते बहुत बड़ी-बड़ी कर लेते हो, यहाँ पर कौन ऐसा बच्चा हो साइकलोजी पढ़ना शुरू करी, और साइकलोजी पढ़ते बढ़ते मुझे एक चीज समझ में आ गई कि राजा बिटा जी कि देर आर सम एरियास विच नीड्स टू बी इंप्रूवड ऑन, राइट, और उन्हीं एरियास के और मैं आपको यह प्रूव भी कर सकता हूँ, इसको प्रमान भी दे सकता हूँ, क्योंकि मैं एक certified graphologist हूँ, handwriting analysis करता हूँ, certified graphologist हूँ, मैंने इसके courses यहाँ पर भी किये, बाट बगेट की भी courses किये, इसके अलावा NLP study करता हूँ, Neuralinguistic Programming, और books तो काफी पढ़ते रहता हूँ, regularly, अभी भी books पढ़ते ही रहता हूँ, मुझे उसमें बहुत इंट्रेस्ट है, psychology में, और फिर मुझे समझ में आगा है, कि मैं क्यों नहीं पढ़ रहा हूँ, और उस पर improve कैसे करना है, मैं गर्व से कह रहा हूँ, content तो है ही है, बट साथ-साथ किस तरीके से एक बच्चे ने पढ़ा ही करनी चाहिए, इन सारे विश्योय ओपर बहुत दिमाग लगा कर काम किया गया है, तो मैं आप से छोटा सा प्रशन पूछता हूँ, suppose मान लो, एक बच्चा है, पूरे के पूरे, दस महीने पढ़ा है, बारा महीने पढ़ा है, ठीक है, एक्जाम में जाने वाला है, बट एक्जाम में जाने के पहले, उसको एक दिन पहले बुखार आ गया, और वो एक्जाम जो लड़के ने पूरे साल भर कुछ पढ़ा ही नहीं करी, थोड़ी से ऐसी, थोड़ा सा टाइम पस, टाइम पस पढ़ा ही किया, और वो एक्जाम होल में जाता है, और एक्जाम होल में दो-तीन घंटे पहले जाके बैठ जाता है, उधर उसको कोई मिलता है, प्रकट होता पूरे के पूरे क्वेशन पेपर उसको मिल गए, मैं आपसे पूछता हूँ, इन दोनों में से कौनसा बच्चा पास होगा, दोनों फेल होंगे, कितने बच्चों को लगता है, सेकंड पास हो सकता है, कितने बच्चों को लगता है, कि फास पास हो सकता है, यहीं पर तुम यहीं पर तुम फस गया, फस के पास होने के चांसेस बहुत कम है, अगर उसका attitude ठीक रहा तो यह पास हो सकता है, अगर attitude गया तो वो कितना ही बड़ा युद्धा क्यों न हो, जिस समय attitude से गया, जिस समय डर गया, उस समय बैंड बज़ गई, उसके पास खोने के लिए बहुत सारी चीज़ है, जब वो एक्जाम में जाएगा, तो राजा बिटा जी अगर भेहन की शादी है, वाटेवर और पड़ा ही नहीं हो पाई है, तो वो डरा हुआ जाएगा, सहमा हुआ जाएगा, अगर डरा हुआ नहीं गया, बिंदास गया है तो हो जाएगा, क्योंकि उसको सारी चीज़े याद आजाएगे, बट अगर डरा हुआ गया है, तो डरा हुआ आप मेमरी और डर एक साथ काम नहीं करता है, तुम्हें डर में मेमरी कभी याद नहीं आएगे, आप देख लोग जब कभी भी आप औरल एक्जाम में जाते थ अनफर्चिनेटली, तो यह विद द फियर, विन आट भी अबल टो परफॉर्म, जब कोई बंदे को जाके पेपर दिया जाता है, यह पेपर आएगा, तो बंदा बोलता कि बेस्ट है, मेरा काम सौटेड है, अब मेरे को डर नहीं, बंदास पढ़ता है, उसको दिमाग लग यह सौर नो, और वो पेपर लिखने की कोशिश करता है, आपको यह चीज़ दिमाग में रखनी है, कि एग्जाइम के दो तीन दिन पहले, डर के साथ आपका सामना ना हो, और डर के साथ सामना तब नहीं होगा, कि जब आपको पता होगा, कि मुझे एग्जाइम के पहले क् जाना है, exactly the same way, the guy who gets the paper before the exam, उसी तरीके से आपको भी पता होना चाहिए, कि मुझे एग्जाइम के पहले करकर क्या जाना है, तो इस बुक की डिजाइनिंग इस तरीके से हुई है, कि जिसके अंदर एग्जाइम के पहले आपको क्या करके जाना है, यह हम एग्जाइम के प working on your fear, कितने बच्चे निऊजबेपर पड़ते हैं, very good, कितने बच्चे मुवी देखते हैं, कितने बच्चे सीरियल्स देखते हैं, या फ्रेंड़्स देखते हैं, right, सीरियल्स वगर कुछ देखते हो, कितने लोग उसको याद करते हैं, कितने लोग याद कर दे बाई साब भगवान ने ऐसा खतरनाक magic बना के बेजा है तुमको It is a miracle, it is sitting in front of me क्या बात करते हो आप आप बैठ कर हर रोज के हर चीज़ों को याद करते हो गया कितनी छोरियों को रसोही आती है थोड़ी बहुत कितने छोरों ने और छोरियों ने रसोही बनाना याद किया लिक लिक कर रटा याद करने की जुरूत नहीं है वहाँ पर सिर्फ एक चीज़ गाहब होती है वह है fear fear को निकालना पड़ेगा fear can create a lot of chaos and confusion in not learning a particular thing संकोच भी उसको कई बार कहा जाता है कि संकोच वर्ष हम कई सारी चीज़े नहीं करते है लोग क्या कहेंगे तो प्लीज इस बात का ध्यान रहे कि हम क्लास में day 1, day 2, day 3 से ही आपको एक बात बता दूँगा we'll be working on what we have to do before the exam और आपको किस पर काम करना है fear factor ठीक है अगर मान लो गड़बड हो भी रही है तो ठीक है मस्त रहना इसके उपर बाते करूँगा मैं तो अभी के लिए मैंने बुक बतानी शुरू की थी ये question bank दिखेगे बाई फिर उसके अंदर और एक third color का question bank बनेगा ये green color का है इसके अंदर बिटा जी मैंने question जैसे identify किये थे पहले concept question identify किये फिर कुछ और questions identify किये जो हमें exam के पहले करके जाना है बट अपने class का rule एक्दम simple आपन छोड़ते कुछ नहीं है तो आपके अभी तक के institute में जितने भी questions है good news ये है कि आपकी जो नए material publish हुआ है उसके जितने भी questions है सब added है जितने भी RTP questions है सब added है जितने भी mock paper है सब added है जितने भी past exam question paper है सब added है कुछ reference book के additional questions भी added है अगर आप इधर ध्यान से दिखेंगे तो आपको इधर index में दिखेंगा ICI illustration 1, 2, 3, 6 practical question 2, 3 question paper May 18 RTP November 18 question paper 19 ICI का और अलग-अलग जगे से जो जो भी questions है वो सारे के सारे include किये गए अगर आप इसके भी index देखेंगे तो इधर भी आपको देखने को मिलेगा कि राजा बिटा जी कौनसे कौनसे exam से कहां कहां से कौनसे questions लिए गए पूरा added है अगर आप इधर आकर देखेंगे concept question में तो इधर लिखा हुआ additional question इसका मतलब यह reference book से questions लिए गए agreed so हमारा total question bank bank is divided into how many parts three parts the part number one is concept book जो आपको scribble करकर सारे concept को revise करना होगा revision में तो वह वाली book रहेगी फिर कुछ और additional question करना होगा तो बेटा जी एक yellow color की book आपको मिलेगी यह वाली और अगर मानलो आपको और questions चाहिए और जितने भी questions आज तक institute के वो सारे के सारे questions करना है तो इक green color की book होगी सारे green color की book ऐसे कैसे कैसे design की गए simple सा logic है बेटाची एक ही बुर है की book बट उस book के अंदर color code change होते रहेगा so जब मैं बुलूंगा index come down to the page number green 12.1 मैं इसा बुलूंगा तो green का मतलब समझे गया 12.1 green या फिर मैं बूलूंगा come down to the page number 12.1 yellow ये भी 12.1 से ही शुरू होता है but ये मुझे color coding करनी ज़रूरी थी so that you understand कि भाई साब हमें कौन से questions exam के पहले करके जाने so questions आपको करके जाने concept book और yellow exam के पहले अगर आपको उसके अलावा और कुछ questions करने practice वगर मैं so that question bank is green अब मुझे बताओ syllabus vast भी करेंगे हम पूरा और उसको concise करकर किस सरी के सरी रिवाइस करने ये भी सिखेंगे are we ready अब आगे बढ़ते है बेटाजी एक नहीं book बने हमने जिसका नामे प्रेम से बोलो एस है accounting standard this is the book which we have created मैं आपको एक बात बताता हूँ ये है हमारी पुरानी book एस की और ये same book हमने convert कर दी इस format में मुझे गर्व होता है ये चीज़ आपको बताते हुए कि बेटाजी इसके हर एक answer को हमने redraft किया है जितने भी आपके institute के questions है उन सभी answers को बच्चों के hit में देखते हुए हमने redraft किया है जैसे कई सारे बच्चे आते vernacular medium से कई सारे बच्चे आते मराटी medium से हिंदी medium से गुजराती medium से राइट या कोई भी अपनी local language में आप पढ़े होंगे चलो local language में नहीं पढ़े ये एक new syllabus का classic case है कि जिसके अंदर बच्चे का level difference है सो बेटा जी directly AS पढ़ने जा रहा है तो जरूरी नहीं हो जाता कि एक faculty ने अपनी AS के answers खुद लिखे और वो AS के answers आप अगर इदर देखेंगे तो जैसे question है इसका solution किस तरीके से लिखा है facts of the case दिख रहा है अबको facts of the case क्या लिखा है उपर question में वो एक बार short में बता है next reference दिया गया है कि कौन सा AS लगेगा और कौन सा provision लगेगा AS का third level पर बेटा जी उसके analysis करी गई on the basis of reference और last level पर उसका दिया गया conclusion और ये same questions अगर आप देखेंगे तो institute के कुछ इस तरीके से answers दिये गए थे ये जो black में है ये institute के दिये गए answer से और ये जो ये है ये answers हमने लिखे है so ऐसे हर एक question के answers हमने redesign करे है किसके? AS के GARB से कहता हूँ ये भी एक मात्र ऐसी book है जो पूरे दिनों से काम कर रहा हूँ मतलब आपको ये सब कुछ दिख रहा है it cannot come all of sudden so I have been working very silently मेरे मेरे लेवल पर में काम कर रहा था पिछले तीन चार महिनों से काम कर रहा हूँ AS पर तो उससे पहले काम कर रहा था तीन महिनों से अम new syllabus पर काम कर रहा है जब आप बुक्स देखेंगे तो I am sure that you are gonna like it AS की बुक्स में आपको क्या क्या मिलेगा same concept जैसे हमने बाकी की चीज में पढ़ा था वैसे ही यहाँ पर आपको क्या मिलेगी एक खेरी की बुक मिलेगी AS का अनन्द दूसरा आपको मिलेगा question bank और तीसरा आपको मिलेगा bare text bare text शायद आपको soft copy में मिले bare text क्या होता है जब आप यहाँ से real life में बढ़ोगे तो real life में आपको article ship के दोरान AS देखना है तो तो मेरी बुक्ष खोल कर नहीं देख सकते है this is so very orthodox way of doing it कि जो teacher की book है वही आपको यह पता होना चाहिए कि मुझे AS देखना कहा पे real life में so मैं आपको bare text भी पढ़ना सिखाऊंगा और bare text को किस तरीके से देखा जाता है that is what I am gonna teach you is that okay so पूरा का पूरा logic ऐसा है कि आपको हर तरीके से independent बनाने का logic है पढ़ाई के मामले में पूरी तरीके से independent मेरा बच्चा so books में आपको समझ में ही कॉंसे कॉंसे book होगी पहले concept book होगी फिर एक question bank होगा which is yellow in color फिर एक question bank होगा which is green in color so this would become one book this would be available for those seven topics which we have seen इसके बाद में AS की जो books रहेगी AS की books is divided into three parts the first is AS का अनन्द theory AS का अनन्द that is concept book and AS का अनन्द that is question bank and last one is AS का अनन्द that is bare text bare text के आपको soft copy मिलेगी अच्छा अब ये books के वजन के basis पर मैं इसको थोड़ा सा डिवाइड कर देता हूँ डिवाइड क्यों कर देता हूँ क्योंकि आप बैग में लेकर आते हो बहुत वजन होता है so I will not give you one book of AS का अनन्द AS का अनन्द का concept book might get divided into two and AS का अनन्द question bank might also get divided into two books समझ में आएग निया है मतलब books बोलने के लिए मैं दो बोल रहा हूँ बड़ उसके दो volumes हो सकते दोनों के ठीक है अच्छा है ये जब theory book है आपके AS का अनन्द का या concept book है उसके अंदर भी name of the concept मतलब AS के अंदर जितने भी concept है उसके अंदर कितने questions है उस concept पर और कौनसे revise before one day है ये किया है मैंने आपको बदा था ना psychological काम किया है मैंने मैं एकदम clear था कि मेरे बच्चे को exam के पहले जाने के पहले क्या करके जाने ये पता हुआ बात खत्म वो पास होएगा ही होएगा then the next one is question bank question bank भी same तरीके से है जैसे मैंने आपको बता है जितने भी questions होंगे वो सारे के सारे cover कर लिए जाएंगे agreed और राजा बिटाजी आपकी bare text bare act ये इस तरीके से होगी जो आपको शायद से soft copy में मिलेगी चले भी आगे ये अभी कुछ आपको उसके ये बता रहा था कि किस तरीके से दिखेगी चीज़ है हर एक जगे पर इस तरीके से case studies बनाई हुई है जैसे ये case study बनाई हुई है AS4 की जिससे आपको बहुत अच्छे से पढ़ने में आसानी होगी तो mail jewel बैठेगा इस तरीके से case studies बनाई गई है ये आपको एक sample बता रहा हूँ कि किस तरीके से हर एक concept question पर हमने questions include किये थे right और एक book का presentation दिखा रहा हूँ कि बुक किस तरीके से बनाई गई है quick summary जगे-जगे पर add करी गई है right कौनसे कौनसे question refer करने उस concept के लिए वो लिखा गया है कि जब आप पढ़ोगे तब आपको पता चली जाएगा बट क्या day one को यह चीजे समझना बहुत ज़रूरी होता है आपको idea लिगती इसके अलावा आपको इस class के साथ क्या मिलेगा test series test series which would be checked also और यह test series आपने लिखना अनिवारी है क्योंकि इसके basis पर आपका score इंप्रूव होता है नहीं तो जो सोलापूर में था तो मेरा dream इतना ही था कि भाई मैं एक splendor गाड़ी ले लूँ 25,000 का job मिले बात खतम आउट लुक ही वह था कुछ नहीं चीए था मुझे मेरा life बास सर जी यह CA course है ना यह पुरी जान डाल देता इंसान में कम से कम मुझे बाकी का पता नहीं बट माया पैसा कभी भूके पेट सोने की आदत नहीं रहे गया आपको मतलब कोई सोता भी नहीं आजकल हाँ आजकल नहीं पहले सुआ है बट मैं आपको यह बता रहा हूं कि आप इजज़त से जीपा होगे रहे इसके लिए बहुत अच्छे से प्लैनिंग करकर अगर करे न तो यह आराम से हो जाता है I have learned it in a hard way हम मैं self study करके पास हुआ वह important है इतना important ही कि sir पढ़ा देगा बट अगर आपने test series नहीं लिखी तो फिर problem है तो जो online का बच्चा है especially तुमने भी सुनना है एक गम religiously test series देना है सारी कि सारी मतब इतना बुरा लगता है कि हम लोग पैसा देते हो test series वालों को और बच्चे test series नहीं देते है test series देना है मतलब देना है जो parents आज मुझे सुन रहे है यह बात ध्यान में रख लेना कि हमारा पढ़ा है एक तरफ और test series एक तरफ आपके बच्चे ने test series लिखना ही चाहिए test series लिखेगा तो पता चलेगा कि भाई mistake कहा हो रही है और उस mistake को identify करकर समाय पर rectify करना ज़रूरी है तुम गहां होने के बाद में उसको खुला नहीं चोड़ सकते है उसको rectify करना पढ़ता है बले कश्ट हो बट उसको ध्यान रखना पढ़ता है और सेम तरीके से अगर तो test series is including in this curriculum's fees अच्छी बात है के नहीं है मतलब बार test series नहीं लगाने के है बेश्ट है आपको marathon revision lectures मिलेंगे SPC के एक खास बात है और SPC was the pioneer of this thanks to Sapnil भाई, Sapnil भाई ने बहुत जोरदार काम किये कुछ-कुछ ऐसे ऐसे trend लेके आए इंडिया में, मतलब वो हिला के रख देता है इंडिया को, Sapnil जबरदस आद्मी है और मेरे बहुत अच्छे मित्र है, गर्व से कहता हूँ, तो Sapnil आई ने ट्रेंड लेके आया था marathon lectures, और marathon lectures में क्या होता है कि exam के एक दिन पहले आपका पूरा का पूरा revise करकर दे दिया जाता है, पूरा का पूरा revision, मतलब सुभे से लेकर शाम ता कि या फिर कुछ एक particular session में revise करकर दे दिया जाता है, अगर आप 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 जाके देखेंग है, intermediate group 1 की marathon है, intermediate group 2 की marathon है, accounting standard की marathon है, उसी तरीके से new syllabus की भी आपकी marathon planned है, आप अगर notes देखेंगे तो इसके notes पूरी तरीके से अलग है, हर एक चीज़ पर यहाँ पर काम अलग से होता है, मतलब ऐसा नहीं कि साला वो चीज़ कर ली वही, नहीं, अभी marathon के लिए करना है, तो marathon आपको मिलता है, revision lectures होते है, और साथ ये साथ, अभी लास्ट एक डम बहुत जोरदार वाली चीज़ है, अभी आने वाले समय में, जब कभी भी time मिलेगा, तब आपको इसके बारे में विस्तार से बताऊंगा, लोचा क्या है, तुम पढ़ा करने के लिए लगोगे, अब आ अब मुझे बताओ, तुमारा फेवरिट सब जेक कौन सा है? तुम्हारा विउक सब जेक कौन सा है? costing, तुम्हारा grenशे करने के लिए लोगा कि तुम बैकलोरा भी से करना चाएगा, मैं mighty का या ओन से लिन कोड़ी हां, का कि ऑल्स तुम्हारा मुद्दा तो यही रहेगा और अभी क्लास में कुछ बच्चे बहुत भारी रहते वो बोलते हैं कि नहीं यार शुरुवात से मैं यह पढ़ना शुरू कर देता हूं तो उसने तीन चारे टॉपिक कर लिए अब मैं आपको बता रहा हूं पूरा गेम क्या है जब कभी भी कोई टीचर आपको veak talk कर देगा आपको टो वाज़स का आप पढ़ा होने कैसा और करने टीगा सभी बच्चों को बोलेका यह देखो एचे सब्जेक्ट है इन चे सब्जेक्ट में से आपको पहले यह तस जीकर नहीं है इसमें इंट्रेस्ट नहीं है या यह वो कि सार मेरेक। इतना तैम नहीड लगता है मेरszy तुमेरेकव बड़ेने को बाइपाइ मोछंगे अम очень बहुAN को καई सब्सक्राइम गोग एसब लोग करने का इससा ढोसन नहीं करने का इस उचसा चैम। she will take less time for economics if he is weak in costing he will take little more time in costing if he is strong in accounts he will take little less time in accounts yes or no there are selection choices about the subject so if the planning has to be done it cannot be done on the basis of all the students as one single plan how is that possible and within the topics also you will have your own sequence tomorrow sequence allahoga iska sequence allahoga tumne match but foundation mein pala topic concept that sir foundation ke bachche konse konse so mathka topic paela konse bada dumne tumne konse bada ha ha and it you tumne konse bada ratio proportion or go either mathka or konse bada ha time value of money yes ha lr tumne dekha sabhi bachcheon a lag a lag topic but this is not correct that I force my kids to study the single topic on day one no so jab api el mein jate ho to tumhare hesaab se unique plan create hota iiske baare mein zyadha nahi bholunga mein bas mein aapko bada raha hon ke is course ke saath mein aapka mentorship program ka joh paisa kuch bachche dhe raha thay aur mujhe ahat ho raha thi thi woh mentorship program ka paisa mein aapka zero kar dunga you don't have to pay anything anywhere you will be getting free of cost along with your curriculum iske anadar aapko puri chizhe plan kar kar dhi jayegi yeh dhekhiye koonse subject ko kitna time deena chahiyeh aur har ek bachche ka unique ho ga yeh har ek bachche ka unique ho ga uski strength uski weakness ko identify kar karke kama kia gaya yeh yeh mein iske kai saal pahle acca ke bachche ko padaya kata yukke ke bachche ko aur wahaan par yeh chizh man implement karayi thi wari super duper successful thi and now we have implemented it in india also and aa aane waale samayi mein aapko batao ga yeh dhekhi hai iske anadar puri chizhe se detail mein aegi ki chay august 2020 ko yeh purana planner ka abhi unohne photoshop photo yeh liyeh so corporate and other laws aapko padna hai ki first reading 1 ghanda 30 minute mein phir cost and management accounting activity based costing yeh aapko padna hai first reading 1 hour 45 minutes mein so you will be learning sorry ah i will just complete so ah you will be completing what you will be getting the details about when to study what and which sequence and whichever topic you want you will be getting in that sequence yes or no this bar ek naya feature ride ke harshad bhai jeske undar apan beshte kya yaar tu re ga abhi so i was just trying to tell you that you will be getting this feature also free of cost so mentorship program ka jo kuch bhi apka cost hai that would be reduced to zero and exam paper analysis ho karayi yeh sari chizhe apko di jayegi which i will talk about it ah in the next lecture or so because ah harshad bhai ki yaarRI aagaya nahin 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 nahi it won't be possible syllabus also very well and you understood the level difference also and you understood what all steps SPC has taken up so that you will not have a problem in new syllabus and I'll tell you we are proud enough to tell you that we have completed each and every book मतलब syllabus की जो books है आपको शीट शीट में नहीं मिलेगी आपको बुक्स पूरी मिलेगी एक साथ तो बहले ही वो online live हो GDPD हो या किसी भी मोड में अगर आप हो तो आपको बुक्स पूरी वन गो में मिलेगी इस एक सो राजा बेटा जी अभी प्रेम से आपको बोलता हूं बाई बाई और मैं आपको और एक बात बता दूँ कि कल से अपना syllabus वापी शुरू हो जाएगा आज हमने syllabus को लिख लिया है अच्छे से समझ लिया है tomorrow onwards we start with the syllabus right so thank you so much for your listening and God bless you all bye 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 do take care of yourself bye bye